Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं लेटर टू एडिटर का फॉर्मेट। तो सबसे पहले देखते हैं, हम लिखते हैं सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस। सेंडर यानी कि हम जो लेटर भेज रहे हैं, तो ये आता है हमारा दो से तीन लाइन में आ सकता है। उसके बाद हम लिखते हैं डेट, एक लाइन छोड़ के। डेट हम किस फॉर्मेट में लिखते हैं, जैसे ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर और ईयर लिख देते हैं जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सितंबर twenty five comma twenty twenty three, ये दोनों ही ठीक है। बाकी इन दोनों के अलावा जो भी आप जिस तरीके से डेट लिखेंगे वो गलत होगा। इसके बाद हम एक लाइन छोड़ के लिखते हैं रिसीवर्स एड्रेस। हम लेटर टू एडिटर लिख रहे हैं तो इसमें जो रिसीवर होगा वो ऑब्वियसली हमारा एडिटर होगा, तो यहाँ पे आता है द एडिटर, न्यूज़पेपर का नाम, उसके नीचे आएगा जैसे वो किसी भी सिटी में है, जैसे दिल्ली में भेज रहे हैं हम तो दिल्ली, इस हिसाब से हम लिख सकते हैं। और ये भी हमारा दो से तीन लाइन में आ सकता है। इसके बाद हम लिखते हैं सब्जेक्ट, एक लाइन छोड़ के। जो सब्जेक्ट है आप इसे ऐसे नहीं है कि आप दो तीन लाइन में लिख रहे हैं, आपको इसे चार से पांच वर्ड में ही लिखना होता है। तो सब्जेक्ट आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, जो आपको मेन है वो आपको खुद लिखना है सब्जेक्ट। जैसे कहीं गड्ढे हैं तो वो वाला आ जाएगा वहाँ पे, या सीवर लाइन की प्रॉब्लम है वो, जिस जिस लिए हम लेटर लिख रहे हैं। फिर उसके बाद आता है हमारा सैल्यूटेशन। एक लाइन छोड़ के हम सैल्यूटेशन लिखेंगे, जैसे डियर सर या मैडम। उसके बाद हम एक लाइन लिखते हैं जो कि कॉमन है सब में ही, वो लेटर टू एडिटर के लिए, जैसे through the column of your well esteemed newspaper I would like to draw your kind attention टुवार्ड्स फिर जो आपकी प्रॉब्लम है आप उसके बारे में लिख सकते हैं। आप ऐसे नहीं है कि इसको एक ही पैराग्राफ में निपटाना होता है, आप इसको कितने भी पैराग्राफ में लिख सकते हैं, जैसे तीन या चार, कितने भी लिख सकते हैं आप पैराग्राफ। आपको ये सिंपली 120 टू 150 वर्ड में लिखना होता है। तो आप बीच में जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो लिख सकते हैं बीच के एक पैराग्राफ में। और फिर यहाँ पे लास्ट में आप लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पे आपने अपनी प्रॉब्लम लिख दी, लास्ट में वाले पैराग्राफ में आप लिखेंगे I request you to publish my views in your newspaper in the concerned authority may wake up and take appropriate options. आपको जो ये लास्ट वाली लाइन लिखनी है, ऐसे नहीं है कि आप ऐसे धमकी दे रहे हैं एडिटर को कि I want, कि मुझे चाहिए, ऐसे नहीं। आप रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि आप मेरा जो ये प्रॉब्लम है, इशू है, आप इसको अपने न्यूज़पेपर में डालें। तो आपकी जो टोन होनी चाहिए, एसेंट होना चाहिए, वो बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए, रिक्वेस्ट वाला। फिर आपको एक लाइन छोड़ के लिखना है योर्स ट्रूली। आप यहाँ पे थैंकिंग यू नहीं लिखेंगे, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, बट अभी आपका काम हुआ नहीं है तो आप ऐसे ही फालतू में थैंक यू लिखेंगे तो वो ठीक नहीं है, इसलिए आप लिखेंगे योर्स ट्रूली। योर्स ट्रूली के बाद आप अपना नाम लिख देंगे, तो ये हो जाएगा आपका लेटर टू एडिटर।
यहाँ पे हमारी वीडियो ख़त्म होती है। होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.